नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है PIYush RAI, आप देख रहे हैं QuestionHour Bharat. जैसा कि आप सबको पता है कि अब dussehra आने वाला है, दिवाली आने वाली है, अगले साल फिर होली भी आएगी, धीरे धीरे करते करते सारे त्यौहार आने वाले हैं और काफ़ी हैपनिंग त्यौहार होते हैं, खुशियों से भरे हुए, जॉय से भरे हुए, लोग अच्छे से सेलिब्रेट करते हैं। लेकिन ये त्यौहार कुछ लोगों के लिए एक अपॉर्चुनिटी का भी काम करते हैं, उन चूहों के लिए जो, या उन आस्तीन के सांपों के लिए जो बिल से निकलने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं, और वो ऐसे ही समय पे निकलते हैं अपना रंग दिखाने के लिए, अपने अंदर का जहर उगलने के लिए। जैसे आप आजकल देख रहे हैं कि नवरात्रि पे नवरात्रि का कॉन्डोम निकल रहा है, नवरात्रि पे नवरात्रि ब्राज निकल रहे हैं, महाशिवरात्रि पे आपको दूध बचाना होता है, होली पे आपको पानी बचाना होता है, जन्माष्टमी पे आपको दही हांडी की हाइट नज़र आ जाती है कि बहुत ऊंचा है, बहुत खतरा, बहुत रिस्की है। दिवाली पे आपको एयर पॉल्यूशन नज़र आता है, साउंड पॉल्यूशन नज़र आता है, जलीकट्टू पे cruelty नज़र आती है एनिमल्स की, उस पर भी आते हैं। petta पे मेन petta ओरिएंटेड वीडियो है, लेकिन थोड़ा सा आपको समझ में आ जाए कि हो क्या रहा है, चल क्या रहा है और कितने प्रोएक्टिव और कितने इन्वायरमेंट फ्रेंडली लोग हैं, उनके बारे में बात कर लेते हैं। खैर, करवा चौथ पे इनको रिग्रेशन नज़र आता है, दुर्गा पूजा पे रेसिज्म नज़र आता है, नवरात्रि पे वुमेन इजंट सेफ। जैसे हमारे जो एक्टिविस्ट लोग होते हैं जो सेलेक्टिव एक्टिविज्म दिखाते हैं कि जिनका खुद का कोई पुराना पास्ट रिकॉर्ड बहुत अच्छा नहीं होता, लेकिन उन्हें क्योंकि हिंदू देवी देवताओं को जलील करना है, हिंदू धर्म के ऊपर उंगली उठाते रहना है, हिंदुओं को कमज़ोर समझते रहना है, वॉल की तरफ पुश करते जाना है, लेकिन वो भूल जाते हैं कि स्प्रिंग को जितनी ही ताकत से, जितना ही ज़्यादा आप दबाते हैं प्रेशर से, उतनी ही तेज़ी से बाउंस बैक करता है। तो ये बाउंस बैक कभी भी हो सकता है। dussehra में लोग कहते हैं कि रावण का पुतला मत जलाओ, किल your inner Ravan. Ramnavami पे कहते हैं कि वायलेंट हिंदू मॉब रामनवमी पे निकलती है। महासंक्रांति में बर्ड्स आर डाइंग, गणेश चतुर्थी में don't pollute the सी। ठीक है, पहले इन घटनाओं को डिस्कस कर लेते हैं, पहले इन लोगों के कथनों को डिस्कस कर लेते हैं, फिर इनकी हिपोक्रेसी को थोड़ी देर में तोड़ा जाएगा और अच्छे से तोड़ा जाएगा। अगर आपको लगे मैंने सही बातें उठाई हैं तो इस वीडियो को शेयर अवश्य करिएगा, दूर तक जानी बहुत ज़रूरी है, कुछ लोगों के कान के पर्दे खुलने चाहिए। अभी आपको मैं एक वीडियो दिखाऊंगा, कोलकाता की ये वीडियो है। मतलब जो बंगाली लोग दुर्गा पूजा, काली पूजा ये सब अच्छे से सेलिब्रेट करते हैं, वहाँ पे फार्मर्स प्रोटेस्ट को या फिर जो वहाँ पे हो रहा है लखीमपुर खीरी में जो चीज़ें हुई उसका प्रोटेस्ट दर्शाते हुए चप्पल जूते सजाए दीवार पे, ये दिखाए कि हमारा विरोध हम दर्शा रहे हैं। दुर्गा पूजा में जहाँ पे आप मंदिर के अंदर तक चप्पल पहन के नहीं जाते, जब वो फेस्टिवल ही आ गया माँ दुर्गा के पूजन का, आप चप्पल से सजा रहे हैं और आप एक फेस्टिवल सेलिब्रेट कर रहे हैं, आप फेस्टिवल में अपना प्रोटेस्ट दर्शा रहे हैं। इस तरह की मानसिकता है। खैर, आपको कोई और दिन नहीं मिला प्रोटेस्ट करने का, लेकिन फिर भी ठीक है, हम लोग हिंदू हैं भाई, शांत रहते हैं, इन लोगों को कुछ नहीं करते। दूसरा कोई होता तो ज़्यादा ज़्यादा क्या करता, क्या ही कर लेता, गला वाला काट देता कोई मुल्ला होता तो। लेकिन फिर खैर ठीक है। दूसरी चीज़ क्या लिखी है, theme of South Kolkata's Barish club Pandal is NRC where Maa Durga is shown as refugee woman. मतलब वो बंगाल जहाँ पे इलीगल रोहिंग्या, सारे रेफ्यूजीज इधर उधर बांग्लादेश से आए हुए, हर जगह से लोगों को आके ज़बरदस्ती इलीगली बसाया जा रहा है, उनको अपना वोट बैंक बनाया जा रहा है और वहाँ पे माँ दुर्गा को रेफ्यूजी दिखाया जा रहा है। और जिसमें से मेजॉरिटी जितने रेफ्यूजीज़ वहाँ पे बंगाल में बसे होंगे वो सारे मुसलमान हैं। उसके बावजूद मोहम्मद को रेफ्यूजी क्यों नहीं दिखाते? है हिम्मत किसी में तो मोहम्मद को रेफ्यूजी दिखा के दिखाओ, सवाल है मेरा। और अगर नहीं दिखा सकते तो माँ दुर्गा को क्यों दिखाया, इसका जवाब दो। और इसी से लगे हाथ एक और सवाल कि अगर मुसलमान रेफ्यूजी हैं तो मोहम्मद को, अल्लाह को, इन लोगों को रेफ्यूजी पोर्ट्रे करके ये दर्शाते ना कि देखो पूरी मुस्लिम कम्युनिटी को ही रेफ्यूजी माना जाता है INDIA में, तो मुस्लिम मुसलमानों की जगह ही नहीं, अपना डर दर्शाते ना, कई कम्युनिटी का प्रोटेस्ट शो करते। माँ दुर्गा को रेफ्यूजी बनाने का क्या लॉजिक है? क्या वो सारे कन्वर्ट हो रहे हैं? क्या वो सारे वापस घर वापसी हो रही है उन सबकी? अगर ये सिंबल है तो ठीक है। अब देखिए, मैंने जैसा फेक एक्टिविज्म की बात की थी, अब ये आदमी यहाँ पे जय माता दी कहता है कि you don't respect women for the rest of 365 days, I am sure your 9 days of Navratri puja can't make Durga माँ हैप्पी। मतलब एक तो ये जो एक्टिविस्ट होते हैं इतने जाहिल होते हैं, इतने मतलब साफ नजर आता था कि पेड हैं, क्योंकि इनकी मैथ कैलकुलेशन तक इतनी वीक होती है। पहली चीज़ 365 डेज और 9 दिन, मतलब बोलने में ध्यान भी नहीं दिया कि अगर 9 दिन की दुर्गा पूजा में माँ दुर्गा कैसे वो फील करेंगी, खुश होंगी, जब बाकी के 365 दिन, तो 9 दिन प्लस 365 दिन तो 374 दिन होते हैं क्या साल में? जाहिलियत की हद होती है। और इस व्यक्ति का असली वाला चरित्र भी सामने ही आपको दिख रहा होगा। Roadies 9 winner accused Bigg Boss contestant Vikas Gupta of sexual conduct, says letter asked for nudes. ये इनकी रियलिटी है, महिलाओं के न्यूड्स मांगते हैं। और ट्वीट देखिए क्या है इनका, Katy Perry was teased in middle school for having big boobs, why wasn't I in her school? मैं उनके स्कूल में क्यों नहीं था, मैं भी टीज करता, ऐसा कुछ इंटेंशन रही होगी। तो ये व्यक्ति अब बताएंगे कि किसके फेस्टिवल में महिलाओं की कितनी इज्जत होनी चाहिए, किसके देश में महिलाओं की कितनी इज्जत हो रही है, नहीं हो रही है, क्या हिपोक्रेसी, क्या रियलिटी है, अब ये पढ़ाएंगे। ऐसे लोग ज्ञान ना दें तो ज़्यादा अच्छा है। अभी 11 अक्टूबर की एक न्यूज़ थी, उस पर थोड़ा लोग बहुत इशू क्रिएट करें कि वीएचपी ने कह दिया कि no non Hindu to be allowed into Durga Puja pandal in Ratlam. ठीक है, तो हिंदू में मतलब वो सारे आ गए, सिख, जैन, बुद्ध, पारसी वगैरह वगैरह वगैरह। नॉन हिंदू मतलब जितने ये अब्राहमिक फेथ वाले हैं, क्रिश्चियन या इस्लामिक। ठीक है, अब इस पर बहुत इशू क्रिएट हो गया, मना कर दिया। तो मैं यही सोच रहा हूँ, इशू क्रिएट करने से पहले किसी ने ये तर्क क्यों नहीं दिया कि जैसे तुमने अलाउ किया था तो हम सब आ ही रहे थे, जैसे क्रिश्चियंस और मुसलमानों को एकदम बिल्कुल दुर्गा पूजा में बिल्कुल अपना धर्म नज़र आ गया, असलियत नज़र आ गई, करे हम तो हिंदू थे पहले, हमें तो दुर्गा पूजा देख के बिल्कुल लालच आते कि काश हम भी माँ दुर्गा की पूजा कर पाते, है ना। उन्हें अपने मजहबी चीज़ों पे बिल्कुल वो हो गया कि मतलब ये थर्ड क्लास के उसमें हम जी रहे हैं, अच्छी जगह पे आ जाते हैं, है ना, गटर से निकल के समुद्र में आ जाते हैं। तो ऐसा तो वो नहीं सोचने लग जाते। और इशू ऐसे क्रिएट हो रहा है जैसे कोई बहुत ऐसी बात, मतलब इशू तब क्रिएट नहीं हुआ जब यहाँ पे कोई बात करे कि भाई हिंदू कहते हैं कि मुझे भी मक्का मदीना जाना है, सिर्फ घूमने के लिए जाना है। भाई जैसे हिंदू को मक्का मदीना जाने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, वहाँ मने का, मना करने का भी कोई फ़ायदा नहीं है। तुम अलाउ भी कर दोगे तो कोई नहीं जाना चाहता, लिटरली कोई नहीं जाना चाहता, उसको क्या इंटरेस्ट है, क्यों जाएगा। लेकिन आपको मना कर दिया तो आपको ऐसे होगा जैसे मुझे कैसे, इतना ईगो लाते कहाँ से हो। फिर जो मैं पेटा की बात कर रहा था, पेटा ने अभी recently called the use of horses at wedding abuse cruel. अब लॉजिकल INDIA का कहना, do you think using animal for traditional ritual purposes is wrong question mark, please share your opinions, let's talk, hashtag let's talk. अब ये द लॉजिकल इंडियन मेरा मेरे ओपिनियन में, बहुत सारे लोगों के ओपिनियन में पूरा लेफ्ट लीनिंग है, पूरा रेडिकल बायस, इस्लामिक, तमाम टंटे, ठीक है। तो इसको क्योंकि पेटा ने कमेंट कर दिया कि हमें वेडिंग में घोड़ों को घोड़ों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, वो एनिमल पे cruelty है, अब्यूज़ है। अब इनकी रिपोर्ट को अच्छे से आप पढ़ेंगे तो इन, इनका क्या कहना है देखिए। They claim that in many instances torture devices are embedded deep in animals' mouth, ripping their lips and tongues and causing them extreme trauma. In many cases, these helpless animals are often kept hungry and thirsty for hours and they sometimes come back injured. अब मैं ये सोच रहा हूँ, मैं ये सोच रहा हूँ, जिस संस्कृति में, जिस परंपरा में हम लोग शादी वादी में कभी एक छोटे से छोटे गरीब भिखारी, कुछ काम करने वाले, झाड़ू पोछा मारने वाले, रोड पे चलते हुए जानवर, ये वो, उन सबका ध्यान रखा जाता है कि जो खाना सब खा चुके हैं उसके बाद जो एक्स्ट्रा है ध्यान में रखा जाए कि खाना फेंका ना जाए और इन गरीबों को पहुंचा दिया जाए, कोई भूखा नहीं जाना चाहिए किसी भी इवेंट से, ठीक है, चाहे कोई जितना भी गरीब हो चाहे चाहे जो हो। वो कल्चर को फॉलो करने वाले लोग घोड़ों को सिर्फ इसलिए टॉर्चर करेंगे कि भाई किसी का एंजॉयमेंट हो रहा है, तो ऐसा कुछ नहीं। हम लोगों ने अभी तक इतनी भी कुरान नहीं पढ़ ली है। कुरान हम लोग सिर्फ इसलिए पढ़ते हैं कि समझ पाएँ कि अगले की मानसिकता क्या है, इसलिए नहीं पढ़ते हैं कि फॉलो करें और एनिमल cruelty करें। तो जो चीज़ें बकरा ईद पे होती हैं, बकरों को जिस तरीके से पाल पोस के बड़ा किया जाता है, उन्होंने टॉर्चर करके टॉर्चरस तरीके से थ्रोट को स्लिट किया जाता है, एक एक करके ब्लड का कतरा कतरा निकलता है, खून की नदियाँ बह जाती हैं, तब वाटर पॉल्यूशन नहीं नज़र आता है, तब इन्वायरमेंट पॉल्यूट नहीं होता है।
तब बच्चों के अंदर वो क्राइम करने की मानसिकता, गला काटने की आदत जो जन्माते हैं ना बचपन से, जो ट्रेन करते हैं, खूनी बनाते हैं, दरिंदा पैदा करते हैं लोग बचपन से कि गला काटना सीखो। पहले खिलौने पे कटवाते हैं, फिर जानवर पे धीरे धीरे कटवाते हैं। मतलब गला कटवाने की भी कोई प्रैक्टिस करवाता है। और फिर कहते हैं कि हमारे यहाँ आतंकवादी तो बनते ही नहीं, आतंकवाद का तो कोई मज़ा भी नहीं है। तो आप बच्चों से गला कटवाते हैं जानवरों का, तब पेटा को दिक्कत नहीं होती। इतने हज़ारों की तादाद में बकरे कटते हैं, तब पेटा को दिक्कत नहीं होती। कहीं कहीं बकरों के साथ गायें भी कटती हैं, भैंसें भी कटती हैं, ऊँट भी कटते हैं, तब पेटा को दिक्कत नहीं होती। पूरे चाइना में फेस्टिवल मनाया जाता है जहाँ पर डॉग्स खाए जाते हैं, ब्रूटली किल किए जाते हैं, तब पेटा को दिक्कत नहीं होती। अभी हाल ही में बकरीद गई है, पेटा तो शांत बैठा था। तब ये लॉजिकल इंडियन वाले ने तो नहीं कहा हैश टैग लेट्स टॉक कि बकरे कट रहे हैं, पॉल्यूशन हो रहा है, वो लिटरली मर रहे हैं। यहाँ तो अगर एक सेकंड को मान लें कि इन्हें ट्रॉमा और पेन फील हो रहा है, लेकिन शादियाँ रोज़ रोज़ नहीं होती। आज वो एक शादी में गया, ट्रॉमा पेन फील किया, मान मान लेते हैं, चलो एक बार को दिल पे पत्थर रख के मान लेते हैं कि होता होगा, और उसके बाद वहाँ से फ्री हुआ तो थोड़ा उसको रिलैक्स तो होगा ना, अस्तबल में जाएगा थोड़ा तो रिलैक्स होगा ना, वो सब चीज़ें निकलेंगी, फिटिंग्स उसके मुँह से। और मैंने नहीं देखा अपने लाइफ में कहीं घोड़े को पेन फील करते हुए इस तरीके से शादियों में। मैं नहीं कह रहा कि बहुत वो इन्जॉय करते हैं हॉर्स राइडिंग जब होती है या कभी भी कुछ ऐसा होता है तो, लेकिन मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि बहुत एकदम एक्सट्रीम ट्रॉमा फील करते होंगे या कोई ऐसा डिवाइस लगा होगा। मुझे पूछना है उन लोगों से जो ऐसी मानसिकता रखते हैं या ऐसी चीज़ों को प्रमोट करते हैं या ऐसी चीज़ों पे एक अपना स्टैंड रखते हैं जो anti Hindu, anti India, anti Hindu festivals, anti Hindu culture होता है, ऐसा स्टैंड रखते हैं कि नवरात्रि में नवरात्रि ब्रास बेचते हैं, buy two get three free, ठीक है। ऐसे लोग जो नवरात्रि में कॉन्डम्स बेचते हैं नवरात्रि का टैग लगा के, वो फेस्टिवल इन सब चीज़ों का है, क्यों नहीं ये लिख दिया कि if you believe in Ayesha get few condoms, क्यों आयशा को टैग करके क्यों नहीं? ये जो या ये जो ब्रा बेच रहे हो तो मोहम्मद की किसी किसी पत्नी बीवी ये वो खतीजा ऐसा जिसका भी जिसका भी शक्ल लगानी उसके लगा के बेचो ना। मैं सॉरी ब्रूटली ऑनेस्ट होना चाहता हूँ कि अगर आप आगे से बोलेंगे तो आप सुनेंगे भी। तो अगर आप ये चाहते हैं कि आप सिर्फ बोलें, किसी को जलील करें, इंसल्ट करें, निकल जाएं और अगला सुने, चुप हो जाए और सोचे अच्छा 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 विचार करना चाहिए, क्यों विचार आपको भी करना चाहिए। इस वीडियो में इतना ही। मैं चाहता हूँ कि अगर किसी मुद्दे पे बात करनी है, हैश टैग लेट्स टॉक करना है तो ठीक है, करते हैं ना, हर मुद्दे पे करते हैं और हर मुद्दे का इलाज भी ढूंढते हैं। अगर घोड़ों को तकलीफ़ होती है, पहले मैं अपना ही पकड़ लेता हूँ। अगर वाकई कोई साइंटिफिक रिसर्च से पता लगाया जाता है कि कोई ऐसा डिवाइस यूज़ होता है जिससे उन्हें इमेंस पेन, ट्रॉमा, तमाम चीज़ें होती हैं, अगर हॉर्स राइडिंग एक शादी में थोड़े से, मतलब लिटरली कुछ किलोमीटर्स भी नहीं होंगे, उतने ड्यूरेशन के लिए अगर एक आदमी, हल्का सा आदमी, कोई बहुत बड़ा सांड जैसा आदमी नहीं बैठता, अगर एक आदमी इतने बड़े घोड़े पे बैठ भी जाता है और थोड़ा सा घोड़ा ट्रैवल कर लेता है, उतने में उसको ट्रॉमा फील हो जाता है, अगर किसी रिसर्च से पता चल जाए तो मैं खुद कह रहा हूँ इस प्रैक्टिस को या तो बंद कर दो या लीनिएंट कर दो। वैसे भी आजकल ना के बराबर पाई जाती है, लिटरली ना के बराबर, उसमें भी नहीं दिक्कत है। लेकिन जो बकरीद हर साल होती है, हज़ारों की तादाद में बकरे कटते हैं, रोज़ गायें कटती हैं, रोज़ मुर्गे कटते हैं, मतलब जानवरों को लोग राक्षसों की तरह खा रहे हैं, तब PETA को दिक्कत नहीं होती। उस पर let's talk logical Indian नहीं चलाता है। इस पाखंड को यहीं ख़त्म करिए, नहीं तो इसका बहुत भयानक परिणाम हो सकता है। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।